हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम आप लोग को जितने भी सारे Government school हैं उसका जो timetable change हुआ है उसके बारे में बताने वाले हैं। तो अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और चलिए यहाँ पे हेडिंग देखिए, सबसे पहले क्या है कि आज ही का पेपर का ये फ्रेंड सबसे पहले देखिए सात से दो बजे और नौ से चार बजे तक चलेंगे स्कूल। अब चलिए बात करते हैं कि ये ये जो आपका timetable कब से लागू होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इकतीस मार्च तक सवा नौ बजे से ढाई बजे तक होगी पढ़ाई और एक अप्रैल से तीस जून तक सवा सात बजे से एक बजे तक होगी पढ़ाई। अब चलिए इसको विस्तृत रूप में आपको पूरा पढ़ के सुनाते हैं कि एक्चुअल में ये न्यूज़ है क्या और टाइम इसका क्या रहेगा timetable. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि राज्य के सरकारी स्कूलों की समय सारणी में बदलाव किया गया है। पूरे साल भर में अब स्कूलों के संचालन के लिए दो समय निर्धारित किए गए हैं। एक अप्रैल से आपका जो देखिए सबसे पहला जो timetable है यहाँ पे एक अप्रैल से तीस जून तक स्कूलों का जो संचालन जो रहेगा आपका वो सुबह सात बजे से दो बजे तक रहेगा। ये आप नोट डाउन कर लीजिए कि एक अप्रैल से तीस जून तक का आपका जो timetable रहेगा सात बजे से दो बजे तक रहेगा। और एक जुलाई से यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, एक जुलाई से तीस मार्च तक आपका जो टाइम रहेगा यहाँ पे वो सुबह नौ बजे से शाम चार बजे बजे तक रहेगा। यहाँ पे आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद चलिए और आगे यहाँ पे आपको पढ़ के सुनाते हैं कि एक्चुअल में न्यूज़ है क्या ये। यहाँ पे देखिए, इसके लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने निर्देश जारी कर दिया है। पूर्व में एक कांग्रेस पूर्व में एक अप्रैल से तीस जून तक साढ़े छः बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक, एक जुलाई से इकतीस अक्टूबर तक आठ बजे से दो बजे तक और एक नवंबर से इकतीस मार्च तक सुबह नौ बजे से तीन बजे तक क्लास का संचालन होता था। इसमें बदलाव किया गया है कि अब पूरे साल भर में स्कूल संचालन के दो समय ही तय किए गए हैं। एक इकतीस मार्च तक स्कूलों को संचालन चार बजे तक होना है, इसमें शिक्षक पौने नौ बजे तक स्कूल आ सकेंगे। जबकि यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स कि छात्र छात्राओं को 8.55 तक स्कूल आना होगा। नौ से सवा नौ बजे तक प्रार्थना सभा का आयोजन होगा, जबकि सवा नौ बजे से ढाई बजे से सवा नौ बजे से ढाई बजे से पठन पाठन का काम होगा। वही ढाई बजे से तीन बजे तक आपका यहाँ पे मध्याह्न भोजन चलेगा। शिक्षक चार बजे ही स्कूल छोड़ सकेंगे। इसकी तरह एक अप्रैल से तीन जून तक शिक्षक पौने सात बजे और छात्र आपको यहाँ पे देख सकते हैं छः बज के पचपन मिनट तक आपका यहाँ पे स्कूल आएंगे। सात से सवा सात बजे तक यहाँ पे आपको क्या होगा, प्रार्थना सभा होगी और पठन पाठन का काम सवा सात बजे से एक बजे तक होगा। स्कूलों में मध्याह्न भोजन का समय साढ़े नौ बजे से दस बजे तक निर्धारित किया गया है। शिक्षक दो बजे से ही स्कूल छोड़ सकेंगे। स्कूली शिक्षा सचिव राजेश शर्मा ने स्पष्ट किया है कि हर शैक्षणिक सत्र के शुरू होने पर सभी स्कूल समय सारणी का पालन करेगी। अगर किसी कारणवश नहीं कर पाते तो इसकी लिखित सूचना जिला स्तर के पदाधिकारियों को देनी होगी। आप इसका पूरा सारणी समझ गए होंगे फ्रेंड्स, इसका जो समरी है आप समझ गए होंगे, इसका जो सार क्या है सो इसका एक्चुअल में इसका जो आप लोग का जो टाइम है वो चेंज हो चुका है। तो आप इसको अगर नहीं होगा तो वीडियो को पॉज करके आप अच्छे से इसको पढ़ लीजिएगा खुद से। और चलिए इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए तब तक के लिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।